योजनगंधा ये नाम शायद आप पहली बार सुन रहे हो, पर आपको बता दें योजनगंधा महाभारत की एक महत्वपूर्ण पात्र हैं। महाभारत के युद्ध की नींव इन्हीं के कारण पड़ी थी। इन्हीं के कारण महामहिम भीष्म आजीवन अविवाहित रहे। मित्रों, हम बात कर रहे हैं satyavati की, जिन्होंने महाराज शांतनु से विवाह किया था। तो आखिर satyavati को क्यों कहते हैं योजनगंधा, चलिए जानते हैं इसके बारे में। मित्रों, पहले satyavati या योजनगंधा का नाम मत्स्यगंधा था। वो एक मछली के गर्भ से जन्मी थी और शरीर से मछली जैसी गंध आती थी, इसीलिए उस कन्या का नाम मत्स्यगंधा रखा गया। इस कन्या का पालन पोषण मछुआरों की मुखिया ने किया था। जब ये कन्या मत्स्यगंधा बड़ी हुई तो यमुना नदी में नाव चलाने का कार्य करने लगी। एक बार rishi parashar यमुना पार करने के लिए इनकी नाव में सवार हुए। उसके रूप को देखकर ऋषिवर उन पर मोहित हो गए। rishi parashar ने मत्स्यगंधा से कहा कि वो उनके रूप पर आसक्त हैं और उनसे प्रेम करना चाहते हैं। इस पर उन्होंने मना कर दिया। फिर ऋषि के बार बार कहने पर उन्होंने ऋषि के सामने तीन शर्तें रख दी। उनमें से एक शर्त ये थी कि ऋषि उन्हें मछली जैसी जो गंध उनके शरीर से आती है उससे मुक्ति दिला दें। ऋषि ने यह शर्त स्वीकार करी और उनके शरीर की मछली की बदबू को अत्यधिक सुगंधित कर दिया और इतनी सुगंधित किया कि वो सुगंध योजन दूर तक फैल गई। इसीलिए इनका नाम योजनगंधा हो गया। कहते हैं कि महाराज शांतनु जब satyavati के प्रति आकर्षित हुए तो उसका एक कारण ये भी था कि उनके तन से जो सुगंध आती थी उसने राजा शांतनु को अत्यधिक प्रभावित किया था। मत्स्यगंधा हो, योजनगंधा हो अथवा satyavati, ये तीनों एक के ही नाम हैं। इन्हीं satyavati के पुत्र महर्षि वेदव्यास हुए, जिन्होंने महाभारत की भी रचना की है।